तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिंदी भाषा का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। क्यों भैया? क्योंकि ये है संधि, और संधि मतलब दो शब्दों के बीच में जो हम क्या करते हैं, तालमेल बिठा के उनके बीच में जो स्थापित करते हैं वो संधि कहलाती है। हाँ भैया, यही संधि है, अलग-अलग प्रकार की होती है। और यहां से दो से तीन क्वेश्चन हर एक एग्जाम में जहां हिंदी भाषा पूछी जाती है, पक्की बात है पूछे जाते हैं। तो ये बड़े अच्छे से पढ़ लेना, बहुत ही सरल शब्दों में अपन इस पे डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों में जरूर शेयर कर देना, क्यों? क्योंकि भाई दोस्त भी तो है, उनका भी तो भला करना है। साथ ही साथ चैनल सब्सक्राइब करना है तो अपना भला कर लेना है, मेरा भी भला हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आपकी तैयारी हो जाएगी तो मेरा नाम तो अपने आप हो जाएगा। चलो भैया संधि की बातें करेंगे। संधि क्या होता है? जब दो, दो शब्दों को मेल करके एक नया शब्द बनाया जाता है तो उसको क्या कहते हैं? संधि कहा जाता है। बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन है, परिभाषा है, मतलब डेफिनेशन हम इंग्लिश में काय को बोले, हिंदी की बात कर रहे हैं। तो संधि वो है जहां दो शब्दों के मेल से कुछ नया तीसरा निकल के तूफानी आता है, वो संधि कहलाता है। ठीक है भैया, संधि अलग-अलग प्रकार की होती। क्यों अलग प्रकार की होगी? क्योंकि भैया हमने देखा कि वर्णमाला है, क्या है भैया? वर्णों की हमने बात करी थी, तो वर्णमाला में अलग-अलग प्रकार की चीजें हो रही थी। एक तो स्वर हो रहे थे, क्या हो रहे थे? स्वर हो रहे थे, हो रहे थे ना। तो स्वरों में अगर हमने क्या करे, मेल करे दो शब्दों के या दो अलग-अलग स्वरों के मेल से जो संधि बनेगी वो क्या होगी? वो स्वर संधि हो जाएगी। होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल। अब मान लो हमारे पास व्यंजन है, क्या है? व्यंजन है, तो व्यंजन के कारण यहां पे जो हम मेल करवाएंगे तो वो व्यंजन संधि हो जाएगी। और जब कहीं विसर्ग लग जाए, विसर्ग तो समझ रहे हैं ना, दो बिंदी बाद में लग जाती जो आहा वाली, हाँ, तो बस वो क्या हो जाएगा? विसर्ग संधि हो जाएगा। क्या हो जाएगा? विसर्ग संधि। तो संधि तीन प्रकार की बड़े रूप में होती है, फिर इनके अलग-अलग और प्रकार होंगे, वो हम सब डिस्कस कर लेंगे, कोई चिंता नहीं है, है ना। तो सबसे पहले संधि तीन प्रकार की। संधि क्या है? दो वर्णों के मेल से जो उत्पन्न नई व्यवस्था है या नई शब्द मिलता है उसको संधि कहते हैं। ठीक है, और उसके बाद संधि तीन प्रकार की प्रमुखता होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ठीक है ना भैया, अब इसके बारे में पढ़ लो। स्वर संधि क्या होगी? तो स्वर के बाद अगर स्वर आ जाए, क्या भैया? स्वर के बाद स्वर आ जाए तो भैया दो स्वरों के मेल से जो नया शब्द बन जाएगा या विकार उत्पन्न हो जाएगा उसको क्या कहेंगे? स्वर संधि कहेंगे। ठीक है ना, बहुत सिंपल डेफिनेशन है और सीधी डेफिनेशन पूछ ली जाती है कई बार कि स्वर संधि किसे कहा जाता है। तो जब दो स्वरों के मेल से नया एक विकार स्वरूप या नया वर्ग आ जाए, परिवर्तन आ जाए शब्द में, तो वो संधि जो है वो स्वर संधि कहलाएगी। क्या मतलब है, उदाहरण से समझाओ। तो उदाहरण कैसे समझाएंगे? जब ये महा और आत्मा हमने लिया, मान लो उदाहरण, एक शब्द है महा और एक है आत्मा। तो इसमें आपको ये नहीं देखना कि महा क्या है आत्मा क्या, अपने को देखना है दो शब्द कौन कौन से मिल रहे हैं। यहां पे हा जुड़ रहा है, क्या जुड़ रहा है? हा और बड़ा आ जुड़ रहा है, यही दो शब्दों के बीच में मेल करवा रहे हैं अपन, है ना। तो हा तो ये व्यंजन है लेकिन इसमें बड़ा हा लगा है, यानी कि इसमें अगर हम देखें तो लास्ट में बड़ा आ है और आगे फिर दूसरे वर्ड में बड़ा आ है ही, है कि नहीं? तो इन दोनों बड़े आ को मिला के ही बड़ा आ ही बनता है, ठीक है। हाँ, ये इसका अभी अपन और डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये नया वर्ण जो निकल के आएगा, विकार जो है वो क्या बना, महा और आत्मा को मिला दिया तो महात्मा नाम बन गया, नहीं तो महाआत्मा नहीं बन जाता अगर हम इतना लिखते तो। तो इनको मिला के महात्मा बन गया, बन गया कि नहीं बन गया? बहुत बढ़िया। ये कौन सी है? स्वर संधि है, लेकिन इसमें वृद्धि हो रही है, ठीक है ना। हाँ, अभी हम टाइप देखेंगे तो वो अच्छे से समझ में आएगा। चलो, नारी और ईश्वर, तो इसको नारीश्वर कहते हैं, है ना। ये स्वर ही स्वर मिल रहे हैं, ये आ भी स्वर है, दूसरा आ भी स्वर है, ठीक है। इसमें ई स्वर है, नारी बड़ी ई और ईश्वर बड़ी ई, दोनों बड़ी ई मिलके क्या बनेंगे? बड़ी ई ही बनेगी। रवि और इंद्र, इनको मिला देंगे तो रविंद्र हो जाएगा, है ना। तो ये भी स्वरों के मेल से बन रही। हाँ भैया, तो ये सारी स्वर संधि है। पितृ ऋण तो पितृण कहलाएगा, है ना। हाँ भैया, अब व्यंजन संधि की बात करें, व्यंजन संधि समझ गए होंगे आप। जब स्वर संधि में दो स्वरों के मेल कर रहे थे तो व्यंजन संधि में एक भी व्यंजन आ गया तो दिक्कत हो गई, है कि नहीं? हाँ भैया, तो व्यंजन के बाद स्वर आ जाए व्यंजन आ जाए उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन एक भी व्यंजन आ गया तो समझ लो वहाँ व्यंजन संधि है। क्या? बिल्कुल सरल भाषा, बहुत बढ़िया। तो जो रूप परिवर्तन हो जाएगा शब्द का उसे क्या कहेंगे? व्यंजन संधि कह देंगे। जब भी कोई एक व्यंजन है और उस व्यंजन के बाद चाहे स्वर आ जाए व्यंजन आ जाए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता भाई साहब, वो संधि क्या होगी? व्यंजन संधि कहलाएगी। कैसे? उदाहरण बताओ। तो उदाहरण देखो भैया, जैसे वाक, ईश, अब ये आधा का है, पूरा का थोड़ी है, आधा का है वाक, ये व्यंजन है आधा का, और इसमें ई लग गया, ये स्वर है, तो क्या होगा? वागीश, इसका संधि हो जाएगा पूरा, है ना, वागीश। लेकिन इसमें आधा का तो ये व्यंजन है, और व्यंजन के साथ चाहे स्वर लग जाए व्यंजन लग जाए, वो संधि क्या है? व्यंजन संधि कहलाएगी। बहुत बढ़िया। अब इधर अप, ये आधा पा है, पूरा पानी है, अप और धी, तो अवधि बोलते हैं इसको, ठीक है। तो भैया ये यहाँ फिर व्यंजन आ गया। या उत लास, आधा ता है और लास, तो उसको उल्लास बोलते हैं, लेकिन ये तो व्यंजन आ गया और उसके बाद स्वर आ गया, ठीक है भैया। राम अयन, तो रामायण बोलते हैं, है ना। चलो विसर्ग संधि की बात कर लें। विसर्ग संधि आप समझ ही गए होंगे, विसर्ग आ जाता है जहाँ पे, विसर्ग मतलब दो बिंदी आ गई तो विसर्ग संधि। अब देखो क्या लिखा है, विसर्ग के बाद, विसर्ग के बाद, समझ गए ना, विसर्ग यानी दो बिंदियों के बाद कुछ भी आ जाए, चाहे स्वर आए चाहे व्यंजन आए, उससे फर्क तो पड़ ही नहीं रहा है, है ना, वही चीज है। तो स्वर या व्यंजन आने के बाद विसर्ग में जो परिवर्तन आ जाता है, विकार उत्पन्न हो जाता है, उसको क्या कहेंगे?
विसर्ग संधि कहेंगे। बड़ी सिंपल सिंपल परिभाषाएं हैं यार। उदाहरण देख लो भैया, ये मनाह, ये नहा लगा है ना, नहा यानी विसर्ग लगा है, प्लस योग, मनोयोग बोलते हैं इसको, है ना। निह कपट, निष्कपट बोलते हैं, है ना। अभी अपन ये कर लेंगे, ये प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी संधि विच्छेद का क्वेश्चन भी आएगा कि निष्कपट, इसके संधि विच्छेद करो, तो अपने को आंसर लिखना पड़ेगा निहि धन कपट, ये सही आंसर होगा निष्कपट का, समझ रहे हैं? या फिर क्वेश्चन ऐसा भी आ जाएगा निहि धन कपट बराबर क्या होगा, तो निष्कपट, ये आंसर होगा, समझ रहे हैं? हर प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, बड़े slow slow simple simple question आते हैं, बस हमें बेस क्लियर हो, कुछ नहीं करना है, ठीक है भैया। दुहु धन जन, दुर्जन बोलते हैं ना, दुर्जन, हाँ। नमः ते, नमस्ते जो बोलते हैं नमस्ते, तो वो कैसे आता है, नमः धन ते, नमस्ते, ठीक है। तो ये आपके स्वर के बेसिक हो गए। अब एक एक जो संधि है उसके बेसिक्स हो गए। अब एक एक संधि को अपन डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि स्वर संधि भी अलग अलग प्रकार की होती है, व्यंजन संधि भी अलग अलग प्रकार की होगी, विसर्ग संधि में तो ज्यादा है नहीं, लेकिन फिर भी हम सबके सब टाइप भी पढ़ेंगे, ठीक है भैया। आगे बढ़े तो चलो स्वर संधि के प्रकार। सबसे पहले यहां पे दीर्घ स्वर संधि, क्या होगी? दीर्घ स्वर संधि सबसे पुरानी या सबसे पहले नंबर पे स्वर संधि का प्रकार है, ठीक है। तो दीर्घ स्वर संधि का नियम क्या है? जब छोटा आ और छोटा आ, ये फर्स्ट वर्ड और सेकंड वर्ड, दो वर्ड जहां मेल हो रहे हैं, छोटा और बड़ा आ मिला के बड़ा आ बन जाता है, दीर्घ हो जाता है, बड़ा हो जाता है। जब दो छोटे मिलेंगे तो बड़ा हो जाएगा, ठीक है। हाँ, या एक छोटा हो और दूसरा बड़ा शब्द हो तो भी बड़ा बनेगा, दूसरा बड़ा हो, पहला बड़ा हो दूसरा छोटा हो तो भी बड़ा बनेगा, दोनों बड़े हो तो भी बड़ा ही बनेगा। तो याद रखो कि जहां पे जब दो वर्णों के मेल से नया वर्ण जो है बड़ा बन रहा हो, क्या बन रहा हो? बड़ा आ, बड़ा आ, बड़ा आ, या इधर में ई वाला ले लें, छोटी ई छोटी मिला के बड़ी ई होगा, छोटी ई बड़ी ई मिला के भी बड़ी ई होगा, बड़ी ई छोटी ई मिला के भी बड़ी ई होगा, और दोनों बड़ी ई मिला के भी बड़ी ई होगा। तो जब भी कभी दूसरा वर्ण पहले और दूसरे वर्णों के मेल के बाद बड़ा वर्ण बनता है, दीर्घ वर्ग वर्ण बनता है, उसको दीर्घ स्वर, और स्वर होना चाहिए, है ना, तो दीर्घ स्वर संधि कहेंगे। जैसे छोटा दिव्य में जो छोटा आ है इधर और अस्त में भी आ है, ये मिलके क्या हो गया? बड़ा या बन जाएगा, दिव्यास्त हो जाएगा। क्या हो गया? दिव्यास्त। तो ये संधि कौन सी होगी? दीर्घ संधि होगी। दीर्घ और स्वर है तो दीर्घ स्वर संधि। ऐसे ही देख लो भैया, शिव आलय तो शिवालय हो गया, है ना। रचना अली अवली तो रचनावली बोलते हैं इसको, रचनावली, ठीक है। विद्या और आलय दोनों आ, दोनों आ बड़े बड़े, तो विद्यालय। हरि छोटी ई और इच्छा हरिच्छा।
परीक्षा, परीक्षा, सची इंद्र, सचींद्र, ठीक है। तो बड़ी ई आ रही है बाद में, तो जब बड़े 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 क्या आ जाएं आपके, हाँ दीर्घ स्वर जहां आ जाए तो वहां दीर्घ स्वर संधि होगी। समझ जाओ, बहुत सिंपल सी बात है। चलिए इसके और भी उदाहरण है, जैसे बड़ी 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 हो जाएगा, उ उ मिलके बड़ा उ हो जाएगा, ये सारे बड़े उ के हैं, ये ऋषि वाला है। तो ये ऑप्शंस दिए हुए हैं यहाँ पे, है ना। उदाहरण पृथ्वी बड़ी ई और ईश, पृथ्वीश हो जाएगा, है ना। सु उक्ति, उ उ सूक्ति, वधु उत्सव वधुत्सव, सिंधु उर्मी सिंधुर्मी, भू ऊर्जा भूर्जा, पितृ ऋण पितृ ऋण, ठीक है, इधर ऋषि का ही बनता है तो कोई समस्या। तो ये दीर्घ स्वर संधि हो गई। दूसरी है भैया गुण स्वर संधि। क्या? गुण स्वर संधि। गुण स्वर संधि में क्या है कि जब पहला स्वर और दूसरा स्वर अलग अलग आए और इससे एक नया शब्द बन के आए, है ना, जो हमने देखे थे संयुक्त स्वर, वैसे ही संयुक्त वाला काम है, तो इसमें भी गुण स्वर है। गुण ही परिवर्तित हो गया, जब आ और ई को मिलाएं तो ए बनेगा, या आ और बड़ी ई को बनाएंगे तो भी ए बनेगा, बड़ा आ और ई बनाए तो भी ए बनेगा, बड़ा आ और बड़ी ई बनाए तो भी ए बनेगा। ये तो ए बनेगा, ओ बनेगा, आ और अर बनेगा, ठीक है। तो ये जब बन जाए शब्द, नए शब्द, तब वहां क्या होगी? गुण स्वर संधि होगी। तो भैया नर में आ और इंद्र, नरेंद्र, ए बन गया ये नरेंद्र, है ना। हाँ, ऐसा ही गणेश, गणेश ए, ठीक है। यहां पे आई है ना, राजा और इंद्र, राजेंद्र। तो ये आपको देखना है। रमा और ईश, रमेश, नरोत्तम, नरोत्तम, ओ आ गया, ओ आ गया, ठीक है। महाउदय, महोदय, सूर्य ऊष्मा, सूर्योष्मा, ठीक है। गंगा उर्मी, गंगोर्मी, देव और ऋषि, देवर्षि, और राजा ऋषि, राजर्षि। तो र और अर, आ और अर, ये आ जाए तो ये सब के सब वो संधि कौन सी होगी? गुण स्वर संधि कहलाएगी। इसके क्वेश्चन अपन करेंगे, डोंट वरी, बिल्कुल परेशानी हो, अभी तो केवल अपने को क्या करना है, समझना है। फिर है वृद्धि स्वर संधि। एक तो हमने दीर्घ स्वर संधि पढ़ ली, एक गुण स्वर संधि पढ़ ली, अब वृद्धि स्वर संधि पढ़ेंगे। वृद्धि स्वर संधि में भी कुछ नहीं है, इसमें क्या है कि जब दो स्वर है, अब एक स्वर जो है सिंपल स्वर और दूसरा कौन सा है, संयुक्त स्वर, तो इसको मिला के क्या है, बड़ा बन जाएगा। अभी देखो यार, यहां वाले में गुण स्वर संधि में ये छोटे बन रहे थे, छोटा ए बन रहा था और ओ बन रहा था, औ नहीं बन रहा था, है ना। यहां वृद्धि स्वर में क्या बनेगा, बड़े बनेंगे, ये बड़ा ए आई, औ बड़ा, ठीक है, हाँ, तो वो वृद्धि स्वर संधि हो जाएगा। याद रखना भैया, कैसे बनेंगे? आ और ए मिलके ए, आ और ए मिलके ए, बड़ा आ और ए मिलके ए, छोटा आ मिलके ए, बड़ा आ और ए मिलके ए, फिर ओ मिलेगा तो आ और ओ मिलके औ, बड़ा आ और ओ मिलके औ, और आ और औ, और आ और औ, सब तो औ। यहाँ पे बड़े वाले बन रहे हैं, बड़े स्वर बन रहे हैं, संयुक्त वाले, ठीक है, दीर्घ स्वर। तो एक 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 एक, ठीक है, सेम ही है। सदा एव सदैव, स्व एक्षिक स्वैक्षिक, महाश्वर महेश्वर, परम ओजस्वी तो परमोजस्वी, महाओजस्वी महोजस्वी, परमौषधि परमौषध, महाऔदार्य महोदार्य, ठीक है, ये वृद्धि स्वर संधि हो जाएगा। फिर भैया यण स्वर संधि, कौन सी यण स्वर? अभी हमने कौन कौन सी पढ़ लिए? सबसे पहले दीर्घ स्वर पढ़ी, कौन सी? दीर्घ स्वर संधि। फिर हमने पढ़ी गुण स्वर संधि, फिर वृद्धि स्वर संधि, ठीक है भैया। अब पढ़ रहे यण स्वर संधि। यण स्वर संधि में क्या होता है कि जैसे ई या बड़ी ई हो, इसके साथ कोई और स्वर आ जाए तो वो क्या है, म में परिवर्तित हो जाता है। उ या बड़ा उ हो और कोई स्वर आ जाए उसके साथ तो वा में परिवर्तित हो जाता है, वा, है ना। और ऋषि के साथ कोई स्वर आ जाए तो रा में परिवर्तित हो जाता है। यही क्या है, यण स्वर संधि है। मतलब यहां यदि में ई आया, छोटी ई और अपि, तो यद्यपि, है ना, यद्यपि, नदी और अर्पण, नद्यार्पण, ठीक है। ऐसे ही ऊ के साथ अनु, ऊ और आ आ गया, कोई भी स्वर आ गया तो ये क्या है, बा आ जाता है, अन्वय, ठीक है। यहां ऋषि आ जाए, पितृ और आदेश, तो पित्रादेश, र पितृ, पितृ आदेश, है ना। तो ये यण स्वर संधि हो जाती है। तो हमने कितनी पढ़ ली? दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण स्वर संधि और बस अयादि और बची है। कौन सी? अयादि स्वर संधि। तो अयादि स्वर संधि पांच ही संधि। जब ए और आ आय हो जाए, बड़ा ए मतलब आई और आ आय हो जाए, आय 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 आब आब, ठीक है, आबी आवी आबू, ये सारे शब्द बदल जाएं। जब स्वर आए ए के साथ आए तो आए हो जाता है, बड़े ए आई और आ के साथ आए, ए और ई के साथ आए, ओ और आ के साथ अव, औ और आ के साथ आव, ओ और ई के साथ आवी। कैसे? ए और आ, ने, ने में ए आया और अन, तो इसको नय, नए, आए आया ना, आए, नयन, नयन, अयन, ठीक है। ऐसे ही नए और आ के साथ नायक, आए, ठीक है, नए का नायिका, पवन, पवन, अब।
है ना। पौवन पाओ, आओ आया, पवित्र पवित्र, अवित्र इत्र, ठीक है, नौविक नाविक अवि, और भौक भावुक भाऊ आऊ, ठीक है। तो ये सारे आयादि स्वर संधि हो जाते हैं, चेंजेस आ जाते हैं। अब ये सब स्वर संधि, व्यंजन संधि, जी हाँ, तो व्यंजन संधि में क्या है, अलग-अलग नियम है। अब इसमें क्या है, वर्ण पे डिपेंड करता है कैसा क्या व्यंजन है। देखो सबसे पहला है वर्ग के पहले वर्ण का तीसरा वर्ण में परिवर्तन हो जाता है, है ना। छोटा का है, अगर का वर्ग है, का वर्ग है तो इसमें क्या होगा, का खा गा, का खा गा, यानी पहला जो का वर्ग है उसका वर्ण है वो तीसरा वर्ण परिवर्तन हो जाता है गा में। अगर का लिखा है तो वो गा में परिवर्तित हो जाएगा, है ना। तो दिख गज, तो इसमें का की जगह गा आ जाएगा, दिग्गज हो जाएगा, है ना। हाँ, ऐसी चा वर्ग का जा में, चा छा जा, तो जा में परिवर्तित हो जाएगा। अच अंत अजंत, षट ये टा वर्ग हो जाएगा, टा का ड़ा हो जाता है तो षडानन है। ता वर्ग का दा में हो जाता है, सतगुण में सदगुण हो जाता है, ठीक है, दा आ गया। और पा वर्ग का बा में हो जाता है, अप ज अब्ज, ठीक है। तो ये एक नियम है व्यंजन संधि का। दूसरा नियम क्या है, वर्ग के पहले वर्ण का पांचवें वर्ण में परिवर्तन। का वर्ग में का खा गा घा णा है, ठीक है, तो का णा में परिवर्तित हो जाएगा, का णा में परिवर्तित हो जाएगा। टा वर्ग में क्या हो जाएगा, ण में परिवर्तित हो जाएगा। ता वर्ग ना में हो जाएगा, दा ना में हो जाएगा, पा मा में हो जाएगा, ठीक है। तो ये कैसे है, वाक मय तो बांगमय होगा, सटमुख षटमुख हो जाएगा, उत्मंत उत्मंत हो जाएगा, उदमात उन्मात हो जाएगा, अपमय अमय हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीसरा शाह छा, छतरी वाला छा है जो, छा से बहुत सारे नियम है इसमें, ह्रस्व स्वर और बड़ा आ आ जाए तो छा के साथ छ हो जाता है, आधा चा और छा, च छ, है ना। जैसे परिच्छेद, परि और छेद के साथ परिच्छेद हो जाता है। आ छादन तो आच्छादन हो जाएगा, ठीक है। ये छा के नियम है, ये इंपॉर्टेंट है। मां, मां का अनुस्वार या पंचम वर्ण में बदलना, अनुस्वार मतलब आपको पता है अम, है ना, हाँ, और पांचवें वर्ण में मां अगर है कहीं व्यंजन तो उसका किसमें बदलाव, तो मां का के साथ डक हो जाता है, मां गा के साथ ड़ंग हो जाता है, मां घा के साथ ड़ग और ये अच्छ। जैसे अलंकार तो इसको अलंकार बोलते हैं, समगम तो संगम हो जाता है, ठीक है, समघटन संगठन हो जाता है, पंचम पंचम हो जाता है, ठीक है। ता दा वा ना, इनसे संबंधित क्या नियम है, ता और ला रहे तो आधा ला और ला ल, दा और ला रहे तो भी आधा ला। जैसे उत्लास तो इसको उल्लास बोलेंगे, उदलिखित उल्लिखित बोलते हैं। तो ये सीधे सीधे नियम है, ना के ड़ा में बदलने के नियम है, ई री री रे रा ना आ जाए तो ये डा हो जाता है, ठीक है। तो प्रणीत, तृण, पुरा, पुराण, पोषण, पोषण, ठीक है। ऐसे सा से संबंधित कुछ नियम है, ई उ औ ये सब स्वर आ जाए और इसके साथ सा आ जाए तो ये शा षटकोण वाला बनता है, ठीक है। तो विषम, सुषमा, औषध, ठीक। चलिए ये सब आपकी व्यंजन संधि के कुछ नियम थे जो पूछे जाते हैं सीधे सीधे। विसर्ग संधि, विसर्ग संधि में क्या होता है, विसर्ग हो जाता है तो अगर इसका विसर्ग ओ हो जाता है, है ना, जैसे आ प्लस आहा और आ, तो वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ड अगर इसके साथ हो तो वो ओ हो जाता है। कैसे, मना, है ना, इसमें आहा आ गया और यो आ गया, या दिख रहा है तो या आ गया अगर तो वो ओ बन जाएगा, तो इसको मनो बोल देंगे, मनोयोग, है ना। हाँ, यश और दा, ये दा आ गया तो यशोदा, तप वल आ गया तो तपोवल, ठीक है। हाँ, विसर्ग का रा होना, आ और आ को छोड़कर कोई भी स्वर आएगा, हा आ जाएगा और तीसरा चौथा पांचवा वर्ड कोई आ जाएगा तो वो रा हो जाएगा। जैसे निह अर्थक तो निरर्थक बोलेंगे, दोह आचार दुराचार बोलेंगे। सिंपल सिंपल से हैं, ठीक है। विसर्ग का श होना, कोई स्वर लगे उसके साथ विसर्ग है और उसके बाद चा छा या सा लगे तो शा शक्कर वाला हो जाता है। निश्चल निश्चल, निश्चल निश्चल, दो चक्र दुष्चक्र, निहतेज निस्तेज, निसंकोच निसंकोच, है ना। ये सा सा वाले थे ये दोनों। श षटकोण वाला भी हो जाता है यहाँ पे, अगर कोई का खा टा प ठा और पा और फा आ जाए तो भैया शा बन जाता है ई और ऊ के साथ, यानी दुष्कर्म, दुष्कर्म, है ना, निष्पाप। फिर ये इसका क्या हो जाता है, लुप्त होना, है ना, विसर्ग का लोप होना। ये धनु टंकार धनुष टंकार, निरोग निरोग हो जाता है। और यहाँ पे परिवर्तन ही नहीं होता विसर्ग में। जैसे कैसे अगर आ के साथ लगा है विसर्ग और का और पा आ जाए तो इसमें परिवर्तन नहीं होगा। प्रातः का आ गया तो प्रातः काल लिखना पड़ेगा, अंतःपुर हो गया तो अंतःपुर ही लिखेंगे। तो ये विसर्ग के कुछ अपने संधि के नियम हैं। ये सीधे-सीधे आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि निम्न में से कौन सी क्या संधि है, कैसी है। तो ये भैया पूरी बात हो गई अपनी संधि से रिलेटेड, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था और बच्चों को परेशान करता है, तो मैंने सोचा ये बता दूं। अब भैया दोस्तों में इसको शेयर करना है और चैनल सब्सक्राइब कर लेना ताकि सारी की सारी तैयारी आपकी हिंदी से रिलेटेड यही इसी चैनल पर और किसी भी परीक्षा से संबंधित सारी तैयारी यही चैनल पर हो जाए। तो मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।